नमस्कार दोस्तों, नमस्कार। ये देखो, आज है ना, ये शॉर्ट वीडियो है, वैसे कोई दिक्कत नहीं है इसमें, आप देख लेना। ये शॉर्ट वीडियो है और मुगल जो थे, मुगल, मुगलों के बारे में है ये, मुगलों के बारे में ये है, ठीक है। मुगलों के बारे में अपन देखें तो मुगलों के बारे में 1526 से लेके 1707 तक ये मुगल थे। इसके बाद में 1707 से लेके अठारह सौ सत्तावन के क्रांति के उत्तरवर्ती मुगल हैं। फिर अठारह सौ सत्तावन से लेके उन्नीस सौ सैंतालीस से ब्रिटिश काल चलेगा, यानी ब्रिटिश, ब्रिटिश काल, ब्रिटिश क्राउन काल चलेगा, ब्रिटिश काल, ठीक है। मुगल कौन थे? मंगोल जाति के थे। मुगलों का सबसे पहले आना किसका हुआ? बाबर का। किस, कौन आया सबसे पहले? बाबर आया। बाबर ने 1504 में, 1504 में आक्रमण किया। कहाँ पर किया मैं आपको पीछे दिखा देता हूँ इसकी पूरी डिटेल। ये देखिए, इसकी पूरी डिटेल अभी दिखा देता हूँ आपको। बाबर ने आक्रमण किया या नहीं किया ये देखेंगे यहाँ पे। ये देखो बाबर, बाबर का है, सॉरी सॉरी, यहाँ से देख लेते हैं अपन। देखो बाबर का, बाबर है इसमें, बाबर मुगल काल में तो 1526 से 1707 तक था, यानी औरंगजेब की यहाँ क्या हो चुकी थी, मृत्यु हो चुकी थी। सेकंड गोल्डन पीरियड कहलाता है, तो फर्स्ट कौन सा कहलाएगा? गोल्डन पीरियड, यानी गुप्ता काल कहलाएगा वो गोल्डन पीरियड, यानी गुप्ता काल है। गुप्त काल में बहुत से ऐसे कुछ हुआ था। इसके बाद में फरगना, फरगना का शासक, फरगना का शासक जो फरगना कहाँ पड़ता है? तुर्क में पड़ता है। और तुर्की देखो यहाँ पर 14 अप्रैल को इसको बाबर का क्या होता है, जन्म होता है, ठीक है। यहाँ देखो 14 फरवरी वैलेंटाइन डे भी इसी दिन है। वैलेंटाइन डे भी क्या होता है, इसी दिन। चौदह सौ तिरासी ईस्वी में, चौदह सौ तिरासी ईस्वी में बाबर का जन्म फरगना यानी तुर्की, तुर्की था, टर्की में हुआ, तुर्की यानी टर्की में हुआ, ठीक है। आगे देखो इसमें इनके पिता का नाम उमर शेख मिर्जा, इनके पिता का नाम क्या था? उमर शेख मिर्जा था। ये तैमूर वंशी था, तैमूर वंशी फादर था इसका, बाबर का। और इसने died after only 11 years, है ना, got kingdom of his father, ठीक है, अपना, अपने पिताजी का जो किंगडम था, साम्राज्य, इसके बाद उसने संभाल लिया। इसको चंगेज <clears throat> चंगेज इसमें कुतुब बेग, कुतुब बेग थे चंगेज देसी। इसके बाद में अपन यहाँ देखते हैं समरकंद। समरकंद में चौदह सौ चौरानवे में ये ग्यारह शासक बना, केवल ग्यारह साल की उम्र में, ठीक है, कितने साल की उम्र में, लेकिन ये कहते हैं कि इतिहासकार ज़्यादा कि तेरह साल की उम्र में, ओनली तेरह साल की उम्र में अकबर कौन बना? अकबर था जो तेरह साल की उम्र में क्या बना? राजा बना, ठीक है। और सबसे ज़्यादा उम्र दराज जो था बहादुर शाह ज़फ़र, जो कितने साल की उम्र या तिरसठ साल की उम्र में जाकर वो क्या बना था? राजा बना, ठीक है। आगे देखो समरकंद, समरकंद चौदह सौ चौरानवे में समरकंद और पंद्रह सौ दो तक यहाँ पर रहा। इसके बाद में अपन ने पीछे देखा ना पंद्रह सौ चार में काबुल व कंधार पर, ठीक है ना, काबुल और कंधार पर इसने आक्रमण किया। पंद्रह सौ चार में इसने किस पर आक्रमण किया? कंधार, कंधार पर इसने क्या किया? आक्रमण किया। किस पर आक्रमण किया? कंधार पर आक्रमण किया। और आक्रमण करने के साथ ही अपन जाते हैं आगरा की स्थापना। अपन बहुत बाद में चलते हैं अब आगरा, ये यूपी में पड़ता है ये आगरा। यहीं पे क्या है? ताजमहल है। क्या है? ताजमहल है, जो सफेद संगमरमर से बना हुआ है। सफेद संगमरमर मरमर से ये क्या है? बना हुआ है, है ना, ठीक है। ताजमहल का निर्माता किसे मद उस्ताद उस ताज उस ताज अली। और इसको ताजमहल को जो निर्माता है वो शाहजहां था। शाहजहां, शाहजहां के काल में ही, शाहजहां के काल में ही मयूर सिंहासन बनाया गया था। शाहजहां के काल में ही मयूर सिंहासन, मयूर सिंहासन, गा सिंहासन बनाया, सिंहासन बनाया गया था, ठीक है। जिसे कौन ले? तख्ते ताहू। ये भी किसने बनाया? तख्ते ताहू, तख्ते तक तख्ते ताहू इसी को कहते हैं। और इन्हीं के पास से कोहिनूर हीरा, कोहिनूर हीरा, कोहिनूर हीरा जो गोलकुंडा की खानों से निकाला गया, गोल कुंडा की खानों से निकाला गया। आप दोस्तों यह ना सोचे मैं कहीं देख के पढ़ा रहा हूँ, ये मैंने खुद अपने जो अपने आप के सामने चल रहा है, ये सारा कुछ ये आपके सामने चल रहा है, ठीक है। ऐसा कुछ हुआ। कोहिनूर हीरा जो वर्तमान में ब्रिटेन में है, वर्तमान में कहाँ पर है? ब्रिटेन में है ये। ब्रिटेन जो अंग्रेजों का, जो ब्रिटेन एक यूरोपीय देश है, यूरोप महाद्वीप का एक देश है, ब्रिटेन है, लंदन है, जर्मनी है, है ना। ब्रिटेन के अन्य देशों के नाम अपन देखिए विश्व की, पुर्तगाल है। यहाँ से इतिहास देखिए पीछे क्या पढ़ रहे थे और कहाँ आ गए अपन, ठीक है। पुर्तगाल सबसे पहले चौदह सौ अट्ठानवे की बात करें तो यही व्यक्ति था, अपन ने कहाँ पर बात कर रहे हैं यहाँ देखो। सबसे पहले अपन ने बाबर की बात की है ना, तो बाबर देखो इसमें बाबर, ये देखो ये बाबर, बाबर की बात की, पीछे अपन ने देखे थे क्या इनके पिता। अब आगे बाबर की और बातें, चलो दोस्तों और आ जाते हैं और आगे बाबर की बात पंद्रह सौ चार की बात करते हैं। बात तो पंद्रह सौ चार में आगरा शहर सिकंदर लोदी ने बसाया था। किसने बसाया था? सिकंदर लोदी। लोदी वंश का दूसरा शासक शासक था ये, सेकंड क्या था? सेकंड रूलर था इसने। इसके बाद में आ जाता है इब्राहिम लोदी। इब्राहिम लोदी के साथ ही बाबर का क्या होता है आगे देखेंगे। 21 अप्रैल क्या है इसमें, 21 अप्रैल 1526 को बाबर की बात करें तो बाबर ने चार युद्ध लड़े थे अपनी इसमें भारतीय इतिहास की बात करते हैं तो 1526 को पहला युद्ध लड़ा पानीपत का। कौन सा युद्ध लड़ा इसने? पानीपत। पानीपत कहाँ पड़ता है वर्तमान में? हरियाणा में। हरियाणा की राजधानी क्या? चंडीगढ़। ये केंद्र शासित प्रदेश है, यूनियन टेरिटरी इसी से बोलते हैं, यूटी कह सकते हैं इसको। इसने चार युद्ध लड़े, वो चारों युद्धों की एक छोटी सी ट्रिक है, आप देख लेना। यानी पान खा चलगर, पान खा चलगर। अब देखो पानीपत का युद्ध कब लड़ा? 1526 में, याद करते जाओ। खानवा का युद्ध कब लड़ा? 1527 में। चंदेरी का युद्ध 1528 में और घाघरा का युद्ध पंद्रह सौ उनतीस में और बाबर की लास्ट जाके 1530 में क्या हो जाती है? वो डाइड। बाबर डाइड। बाबर क्या हो गया? मर गया। चलो दोस्तों आगे का वीडियो और बनाएंगे, ठीक है।